हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है jio academy में। BarkatullahUniversityBhopal मध्य प्रदेश से यदि आप पीएचडी करना चाह रहे हैं तो पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है 2022 का। मैंने नोटिफिकेशन की वीडियो बना दिया है, वैकेंट सीट के बारे में बता दिया कि किस किस सब्जेक्ट में कितनी सीटें वैकेंट है और फीस डिटेल्स के बारे में बता दिया है। और नोटिफिकेशन में ऑर्डिनेंस 11 का जिक्र है, तो हम इस पर देखेंगे। इसके बाद हम सिलेबस का वीडियो नेक्स्ट में बनाएंगे, सभी सब्जेक्ट का सिलेबस का वीडियो बना दूंगी मैं। तो चलिए अपन देख लेते हैं ऑर्डिनेंस 11, टैप कर लेते हैं। ये हम टैप कर लिया, हम इसे डाउनलोड कर लेंगे। ऑर्डिनेंस 11 ये कहता है कि यदि आप पीएचडी करना चाह रहे हैं तो आपके पास होना चाहिए मास्टर डिग्री कंप्लीट। ये देखिए। एंड सेकंड क्या कहता है, यदि आप UGC NET with JRF, UGC CSIR NET with JRF या कि फिर टीचर फेलोशिप होल्डर और any other government foreign research fellowship holder और have a passed MPhil programme, यदि आपके पास एमफिल है, UGC NET with JRF qualify हो, CSIR NET with JRF qualify हो, तो उनके लिए एंट्रेंस एग्जाम वो रहेगा, एंट्रेंस एग्जाम ना दे तो भी चलेगा, एग्जेम्प्टेड रहेगा। ठीक है, ये देखिए, with the course work, course work shall be the exempted from the entrance test but they have to appear in a interview. क्या होता है, जब एग्जाम होता है, एग्जाम के बाद आप क्वालिफाई करते हो, फिर उसके बाद आपका इंटरव्यू होता है। इंटरव्यू एक आरएसी कमेटी बैठती है जिसमें आपका जो भी रिसर्च का टॉपिक है वो सिलेक्ट होता है और कुछ सवाल पूछे जाते हैं। तो यदि एंट्रेंस एग्जाम नहीं भी देते हो एमफिल वाले, एमफिल वाले या कि फिर नेट जेआरएफ वाले या कि फिर यूजीसी सीएसआईआर नेट वाले विथ जेआरएफ, तो उनके लिए एंट्रेंस एग्जाम ना भी दोगे तो भी चलेगा। कोर्स वर्क के आ, की फीस भी नहीं भरनी पड़ती एमफिल वालों को, और वो डायरेक्ट जो है आरडीसी के लिए अपेयर हो सकते हैं। पहले आरएसी देंगे, इंटरव्यू देंगे, फिर आरडीसी देंगे, उन्हें कोर्स वर्क एग्जाम भी नहीं देना पड़ता। चलिए अब और अपन आगे देख लेते हैं और, और क्या कह रहा है, थोड़ा जल्दी वो करते हैं, स्क्रॉल करते हैं।
ये देखिए कैसे होगी प्रोसेस। पहले एंट्रेंस एग्ज़ाम दोगे, फिर उसके बाद इंटरव्यू दोगे, फिर उसके बाद लिस्ट बनेगी कैंडिडेट्स की फाइनल की, और फिर उसके बाद वाइस चांसलर के सिग्नेचर होंगे। एंट्रेंस एग्जाम के बारे में देख लेते हैं। में हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे और हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। दो पार्ट में डिवाइड होगा, part A fifty questions fifty marks, part B fifty question और फिफ्टी मार्क्स। इसी तरीके से पार्ट ए में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस होंगे और एक marks each based on a research methodology, ठीक है ना। और पार्ट बी में जो भी आपका सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। चलिए और अपन आगे देख लेते हैं। और जो ये एंट्रेंस एग्जाम का ड्यूरेशन होगा दो घंटों का होगा। इस बार ऑफलाइन एग्जाम हो रहा है और कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। कैंडिडेट के पास मिनिमम फिफ्टी परसेंट होना चाहिए यदि आप जनरल से बिलोंग करते हैं, और forty five percent for S C, S T या ओ बी सी के लिए चाहिए। यही ऑर्डिनेंस इलेवन बहुत सारा है, आप अच्छे से एक बार डाउनलोड कर लीजिएगा और देख लीजिएगा, सब मिल जाएगा। इंटरव्यू का मेथड क्या रहेगा ये देखिए, रिसर्च एडवाइजरी कमेटी, ठीक है। और इसमें क्या क्या रहेगा, प्रपोज्ड रिसर्च और रिसर्च सेंटर और कुछ एडिशनल नॉलेज होना चाहिए जिस फील्ड में आप रिसर्च कर रहे हैं। थ्री टॉपिक पे आप वो कर लेना। और हाँ, रिसर्च सेंटर और रिसर्च गाइड को एक बार प्लीज़ कंफर्म कर लेना। मैं उनके नेम और नंबर और कितनी वैकेंट सीटें हैं किस किस सब्जेक्ट में वो मैं बता दूंगी, तो आप वहाँ से भी वो कर लेना, सेव कर लेना। ये अपन देख लेते हैं इंटरव्यू का मेथड क्या कि, कितना रहे, कैसे रहेगा। Interview will be the based on the hundred marks का रहेगा। इसमें किस तरीके से आपका आ, वो होगा, रिसर्च प्लान कैसा है आपका, रिसर्च पोटेंशियल एप्टीट्यूड कैसा है, कम्युनिकेशन स्किल कैसी है और सब्जेक्ट नॉलेज कैसा है, है ना, जो जिस एरिया पे आप कर रहे हैं। और उसके बाद आपको मार्क्स पता चल जाएंगे और फाइनल फिर आपका सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ लिस्ट जारी कर दी जाएगी। एंड uh, आप इसको डाउन डाउनलोड कर लेना, अच्छे से पढ़ लेना। जितना काम का था उतना मैंने बता दिया है। और और आगे की प्रोसेस आप लोग को नहीं पता, कोर्स वर्क एग्ज़ाम कैसे देना क्या है, आरएसी के लिए क्या करना पड़ेगा, आरएसी मतलब इंटरव्यू के लिए क्या करना पड़ेगा। नॉर्मली एक रिसर्च पे मतलब एक टॉपिक लेके जाना पड़ेगा, जिस टॉपिक पे आप रिसर्च करना चाह रहे हैं उस पर थोड़ी समराइज़ कर लीजिएगा। और एक रिसर्च गाइड का नाम होना चाहिए, रिसर्च सेंटर का भी नाम मेंशन होना चाहिए, जहाँ से आप रिसर्च, क्या होता है ऑर्डिनेंस 11 में ही एक एक पैरा मिलेगा जिसमें आपको वहाँ से आप रिसर्च गाइड का वो साइन करवा लेना, उस मतलब प्रिंट आउट निकलवा करके, और साथ ही साथ में रिसर्च सेंटर का भी नाम आ जाएगा उसी में। उसी तरीके से कोई दिक्कत नहीं होगी, गाइड बहुत ईजिली मिल जाते हैं, बस यही अप्रोचेस लगाने पड़ते हैं। ठीक है, मैं आपको रिसर्च गाइड कैसे ढूंढना ये बता दूंगी मैं। <laughs> And thank you.